Hello everyone, this is Arif Khan and welcome back to my YouTube channel The School of Politics. The School of Politics के इस लाइव सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं Mahatma Gandhi के चार आश्रम के बारे में। जैसा कि वीडियो के टाइटल से ये बात स्पष्ट है, तो वो चार आश्रम कौन-कौन से हैं? Phoenix Settlement, Kochrab Ashram, Sevagram Ashram और Tolstoy Farm. Mahatma Gandhi ने इन सभी संस्थाओं की, इन सभी आश्रम की जो स्थापना थी, एक विशेष पर्पज के लिए इसको इस्टेब्लिश किया था और इसका मकसद यही था कि कैसे भारत की जनता को या South Africa में जो South Africa की जो जनता है और वहाँ पे रहने वाले जो भारतीय हैं उनको कैसे नॉन वायलेंट सत्याग्रह के लिए, एक अहिंसक सत्याग्रह के लिए ट्रेन किया जा सके। और आप देखें इन आश्रम में Mahatma Gandhi ने प्रेम, अहिंसा, सामुदायिक सौहार्द, इंटरफेथ बिलीफ, इंटरफेथ हारमोनी जैसी चीज़ों को Mahatma Gandhi ने प्रैक्टिस किया। इस आश्रम में manual labor को, जो शारीरिक श्रम है, उसको अनिवार्य घोषित कर दिया गया। तो अल्टीमेटली अगर हम देखा जाए, ये जो जितने भी आश्रम थे Mahatma Gandhi ने जिनको इस्टेब्लिश किया गया, उसका एक ही पर्पस था कि लोगों को कैसे आत्मनिर्भर बनाया जाए, कैसे वो शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक रूप से जो है वो आत्मनिर्भर बन सके और कैसे उनको एक नॉन वायलेंट सत्याग्रह के लिए ट्रेंड किया जा सके। तो जैसे कि Mahatma Gandhi ने South Africa में Durban में 1904 में Phoenix Settlement को इस्टेब्लिश किया। उसके अलावा Mahatma Gandhi ने South Africa में ही Johannesburg में Tolstoy Farm को 1910 में स्थापित किया और Mahatma Gandhi ने 1915 में Kochrab Ashram की स्थापना की। और ये जो Kochrab Ashram है Mahatma Gandhi के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया पहला आश्रम था, फर्स्ट आश्रम था जिसको Mahatma Gandhi ने इंडिया में इस्टेब्लिश किया गया था। और बाद में इसी आश्रम को 1917 में Ahmedabad में साबरमती नदी के करीब में इस्टेब्लिश किया गया था और अभी इस आश्रम को हम Sabarmati Ashram के नाम से जानते हैं। और कुछ इसी तरह से Mahatma Gandhi ने 1936 में महाराष्ट्र के वार्धा में सेवाग्राम की स्थापना की थी। तो इस तरह ये चार आश्रम हैं जिनको Mahatma Gandhi ने इस्टेब्लिश किया था। और यहाँ से एक प्रश्न और भी बनता है कि identify the first ashram of Gandhi in India. Mahatma Gandhi ने Mahatma Gandhi के पहले आश्रम को चिन्हित कीजिए। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि Kochrab Ashram जो है इसको Mahatma Gandhi ने 1915 में इस्टेब्लिश किया गया, इस्टेब्लिश किया था। ये Gandhi के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया इंडिया के अंदर पहला आश्रम है। तो I think ये एक छोटी सी वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। इसके ज़रिए से आप ये समझ सकेंगे कि Gandhi ने कब, किस समय, किस स्थान पर कब, किस समय और किस स्थान पर इन आश्रमों की स्थापना की। और गांधी से रिलेटेड मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया है, वो एक तरह से मैराथन सेशन है लगभग दो घंटे का, और उसमें मैंने गांधी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको कवर किया है। और आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you so much.